आज मैं लेकर आई हूँ टेस्टी इजी chukke ki bhaji gosht की रेसिपी, यानी कि mutton की रेसिपी। आप इसको लंच में या डिनर में चावल के साथ, रोटी के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। chukke ki bhaji gosht बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कुकर लेंगे क्योंकि गोश्त गलाना है, और इसमें वन थर्ड कप तेल डालें। तेल गर्म होने के बाद एक बड़ी साइज़ की प्याज को हमने कट कर कर डाला है। अब प्याज को इसका हल्का कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर प्याज फ्राई हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे वन टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर। अब अदरक लहसुन को एक से दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे। अदरक लहसुन अच्छे से दो मिनट फ्राई होने के बाद अब हम इसमें डालेंगे mutton 250 ग्राम्स और एक बार इसको अच्छे से मिला लें और तीन से चार हरी मिर्च को कट कर कर डाल लें। बारीक कटे हुए टमाटर एक कप या फिर आप तीन से चार टमाटर को इस तरह से कट कर कर डाल लें। इसके बाद इसमें डालेंगे थ्री टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। इसके बाद नमक डालें। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। टमाटर को गोश्त के साथ दो मिनट तक अच्छे से भून लें। इसके बाद इसमें एक कप पानी डालकर कुकर का ढक्कन लगा देंगे। दो सीटी आने तक फ्लेम को हाई रखेंगे। अब फ्लेम को लो करके 10 से 15 मिनट तक पका लें। 15 मिनट तक पकने के बाद इसका प्रेशर जाने के बाद कुकर का ढक्कन खोलेंगे। आप देख सकते हैं गोश्त गल गया है। अगर गोश्त ना गला हो तो आप दोबारा इसको 10-15 मिनट पका सकते हैं। इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे chukke ki bhaji. पाँच से छः बंच हमने काटा था। हमने गोश्त को गलाते वक्त पानी डाला था वो तो थोड़ा पानी अभी तक है, इसीलिए हमने वही पानी में भाजी को गला रहे हैं। अगर आपका पानी सूख गया हो तो आप थोड़ा पानी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और ढक कर एक दस मिनट पका लेंगे। आप देख सकते हैं भाजी भी यहाँ अच्छे से गल गई है। अब एक दो मिनट और उसको भून लेंगे। यहाँ पर तैयार है हमारी chukke ki bhaji और gosh ka salan। इसको सर्व करें चावल या फिर रोटी के साथ। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़ और thank you so much पूरा वीडियो देखने के लिए।